कि नमस्कार में गुद्टेश्वर पैंडे डीजीपी बिहार करोना खतम नहीं हुआ अनलॉक टू का मतलब यह नहीं कि करोना खतम हुआ रात में दस बजे के बाद फुबा पांच बजे तक अभी भी करफू है जान बचाना है पूरी दुनिया तबाह हो गई अमेरिका ढगय इंग्लेंड ढगया जर्मनी इटली चाइना बड़े बड़े देश द्वस्त हो गए हिंदुस्तान एक सो तीस करोड की आबादी वाला देश बारह कोड़ा केले वियार में रोज बढ़ता जा रहा है परसों तुपोने तीन सो लोग हो गए पॉजेटिव जान बचाने का एक ही तरीका है मास को हमेशा मुह पर लगा के रखें गमची से मुह नाक को ढख तीन ही जगा है जहां से करोना गुषता है दोनों नाक का छेद और मुह तीन को हमेशा ढख कर रखेंगे करोना से पीडित होने की संभावना बहुत कम है और भीड में तो बिलकुल नहीं हादी में हजारों लोग को फैला देंगे भीड में तो जाना ही नहीं है और बड़े दुख की बात है इसी कारण देखें इद की नमाज घर में हुई सारी मस्जिदें बंद हो गई सारे मंदिर बंद हो गए खोला गया था लेकिन बाबा धाम का कामरियां वाला जल हम लोग नहीं चड़ा पाएंगे जला विजएक नहीं कर पाएंगे क्योंकि उसमें लाखों की भीड होती है और करोना जिस तरह से फैल रहा है लाखों आदमी की जान खत्रे में पड़तकती है इसलिए हाथ जोड़ करके निविदन करता हूं घर में भगवान सीव की आराद ना करे है अर्चना करें वो तो अधरदानी है आपके मन के भाव को समझते हैं कामरिया जल नहीं चड़ाना है सारे मंदिर जहां जलाव से खुता है बंद रहेंगे और घ्रदय से सद्धा से भगवान सीव का स्मरण करें उनसे प्राथना करें कि करोना का संकट दूर हो घर में रह हैं और हमेशा मूह धक करके रहें मास्प जरूरी है गंठी से या मास्ट से बिना मुह नाँढ़के बाहर बाहर नहीं निकलना है हाथ को साफ सुत्रा रखना है भीड में तो जाना ही नहीं है अनवस्यक मुमिंट भी नहीं करना है यह में बात को आप ध्यान में रखेंगे आप सब मेरा बहुत बहुत प्रणा